Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि हमने chapter 2 that is significant figures and errors हमने स्टार्ट कर लिए थे बेटा, जिसके अंदर हमने सिग्निफिकेंट फिगर क्या होता है और साथ में हमने ये स्टडी कर लिया है कि उसकी राउंडिंग ऑफ कैसे की जाती है। और आज के लेक्चर के अंदर हम स्टडी करने वाले हैं एरर्स के बारे में। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बेटा, एरर जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि मेजरमेंट क्या चीज़ होती है। आप जानते हो कि फिजिक्स के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कहते हैं कि बेसिक फाउंडेशन बेटा, वो हमारा मेजरमेंट ही होता है। लेकिन मेजरमेंट का बेसिकली मतलब क्या है बेटा? मेजरमेंट का मतलब होता है एक ऐसा प्रोसेस जिस प्रोसेस के अंदर हमें जो क्वांटिटी दी जाती है हम उसको कंपेयर करते हैं एक स्टैंडर्ड वैल्यू के साथ। मतलब क्या है? मतलब सिर्फ इतना कि जैसे आप एक मार्केट में जाओ और मार्केट के अंदर अगर मैं आपको कहूँ कि बेटा मुझे क्लोथ लेना है, वो एटलीस्ट थ्री मीटर क्लोथ, कितना? थ्री मीटर क्लोथ लेना है। तो आपने देखा होगा दुकानदार के पास एक्चुअली एक मीटर रूल होता है, वो उस मीटर रूल का तीन गुना लेंथ जो कपड़ा होगा वो काट के आपको दे देगा। सो, ये जो आपने मेजरमेंट करी है कपड़े की, है ना, इसको कंपेयर किसके साथ किया? इसके साथ कंपेयर किया ना, जो वन मीटर का जो हमारे पास स्केल था उससे कंपेयर किया, बस इसी को ही मेजरमेंट कहा जाता है। तो बेटा बात सिर्फ ये है कि चाहे हम जितनी मर्जी कोशिश कर ले, बट कभी भी हमें अपनी एक्यूरेट वैल्यू या ट्रू वैल्यू नहीं मिलती है। देखिए बेटा, दो तरह की वैल्यूज होती हैं। एक तो होता है बेटा ट्रू वैल्यू, और जिसको हम एक्चुअल वैल्यू भी कहते हैं बेटा, और एक होता है बेटा मेजर्ड वैल्यू, जो मैंने मेजर किया है। हमने बेटा हमेशा ये चीज देखी है कि there is always a difference between a measured value and a true value. बस इसी डिफरेंस का नाम रखा गया एरर। तो मतलब बेटा ये कि अगर मुझे एरर को फाइंड करना है तो बस मुझे मेरी ट्रू वैल्यू चाहिए और उसमें से माइनस कर दूंगा बेटा अपनी मेजर्ड वैल्यू को, और बस मुझे मेरा एरर मिल जाएगा। याद रखें बेटा कि जो मेजर्ड वैल्यू होती है वो ट्रू वैल्यू से आपकी ज्यादा भी हो सकती है, उससे कम भी हो सकती है। इसी वजह से बेटा जो एरर है वो आपका पॉजिटिव भी आ सकता है और एज वेल आपका बेटा नेगेटिव भी आ सकता है। तो घबराना नहीं होता अगर पॉजिटिव आ गया और नेगेटिव आ गया तो मतलब गलत हो गया, ऐसा नहीं है। मेजर्ड वैल्यू कैसे आती है with respect to true value, ये डिसाइड करता है कि उसमें पॉजिटिव वैल्यू होगी बेटा, एरर होगा कि नेगेटिव एरर होगा बेटा आपका। अब हम बेटा क्या करेंगे, अपने एरर को क्लासिफाई करेंगे ब्रॉडली तीन कैटेगरीज के अंदर, और वो तीन कैटेगरीज बेटा आपकी ये है। सबसे पहले बेटा हमारे पास है सिस्टमेटिक एरर, फिर है रैंडम एरर, फिर है ग्रोस एरर। अब एक एक करके बेटा इसको स्टडी करते हैं। तो अब हमने बात करनी बेटा सिस्टमेटिक एरर की।
तो बेटा सिस्टमेटिक ERROR वो ERROR होते हैं जिनमें एक जैसा ट्रेंड हमें दिखाई देता है, मतलब trend in one particular direction, either वो पॉजिटिव ट्रेंड होगा या तो वो नेगेटिव ट्रेंड होगा। अब बोलेंगे सर इसका मतलब क्या है, मैं आपको मतलब समझाता हूँ, डोंट वरी एट ऑल। देखिए बेटा बात सिर्फ इतनी है कि मान लेते हैं कि मेरे पास बेटा एक स्केल है, ठीक है, आप जानते हो बेटा कि ये जीरो है और ऐसे करके वन आता है, फिर ये आपका आ जाएगा दैट इज ये टू, ठीक है। इस स्केल में ही बेटा एक्चुअली में डिफेक्ट है। आप बोलेंगे डिफेक्ट क्या है सर इसमें? मान लेते हैं कि डिफेक्ट इस तरीके से है कि जब मैंने एक और स्केल से इसकी मेजरमेंट करी तो वो एक्चुअली में मुझे टू सेंटीमीटर नहीं बता रहा था इन दो लाइंस के बीच में, वो मुझे वन पॉइंट एट सेंटीमीटर ही बता रहा था। मतलब ये कि जब इनकी प्रिंटिंग की गई ना, तो प्रिंटिंग का जो बीच का गैप है वो गलती से मिस प्रिंट हो गया, जिसकी वजह से वन पॉइंट एट सेंटीमीटर लेंथ के अंदर ही जीरो से टू सेंटीमीटर बेटा उसमें प्रिंट हो गया। तो अब मेरे कहने का मतलब क्या हुआ कि इस स्केल में डिफेक्ट है, और अगर इस स्केल में बेटा आपका डिफेक्ट है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हर मेजरमेंट के अंदर आपको पॉइंट टू सेंटीमीटर का बेटा डिफरेंस मिलता जाएगा। अब इस स्केल से आप जिस मर्जी की मेजरमेंट करते जाओ, हमेशा किस चीज का डिफेक्ट रहेगा आपका, पॉइंट टू सेंटीमीटर का डिफेक्ट रहेगा। तो ये कौन सा ERROR हुआ, एक सिस्टमेटिक ERROR हो गया। तो बेटा सिस्टमेटिक ERROR का बेसिकली मतलब होता है वो ERROR बेसिकली जो एक ही ट्रेंड में हो, मतलब हर एक रीडिंग्स के अंदर पॉजिटिव अगर आ रही हैं तो पॉजिटिव टू पॉइंट टू सेंटीमीटर का फर्क है, अगर नेगेटिव टू सेंटीमीटर है तो नेगेटिव पॉइंट टू सेंटीमीटर का फर्क आपको मिल रहा है हर एक रीडिंग के अंदर। तो उस तरह के ERROR को सिस्टमेटिक ERROR का नाम दिया गया है। सो, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सिस्टमेटिक ERROR एक ऐसा ERROR है जिसके बारे में हमें पता होता है कि भाई ये किस वजह से हमें वो ERROR मिला है, और क्योंकि मुझे उसके बारे में पता होता है इसलिए मैं चाहकर उसको आराम से मिनिमाइज कर सकता हूं। अब सोर्सेज क्या है बेटा सिस्टमेटिक ERROR के? तो सबसे पहला सोर्स तो बेटा मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता ही दिया है। देखिए इंस्ट्रूमेंटल ERROR सबसे बड़ा ERROR होता है बेटा। आप कभी अपने लैब में जाएँगे ना तो आपको ना अलग-अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट दिखाई देंगे। लेंथ को मेजरमेंट करने के लिए हम तीन से चार बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि स्केल का इस्तेमाल करना, वर्नियर कैलिपर का इस्तेमाल करना, स्क्रू गोज का इस्तेमाल करना, ठीक है। तो बेटा कहने का मतलब है कि ये वो इंस्ट्रूमेंट है जिनसे लेंथ को बेहतरीन तरीके से, मतलब प्रिसाइज तरीके से मैं आराम से मेजर कर सकता हूं। लेकिन बेटा अगर इन्हीं इंस्ट्रूमेंट के अंदर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगी तो ऑब्वियस है कि आपकी रीडिंग के अंदर भी बेटा क्या होगी, प्रॉब्लम होगी ही होगी। सो देखिए जैसे कि मेरे पास एक स्केल है, वैसे तो स्केल प्रॉपरली आपको ऐसा दिखता है, लेकिन अगर मान लो स्केल हल्का सा टूटा है या हल्का सा क्रैक है, तो जब आप इसकी रीडिंग लोगे तो हमेशा बेटा उसकी परफेक्ट रीडिंग तो आएगी नहीं। दूसरा, जब हम बेटा वर्नियर कैलिपर के बारे में बात करते हैं, तो कहते हैं कि जब ये दो जोज, ये इनको जोज कहा जाता है बेटा, जब ये दो जोज आपस में मिले तो जो ये नीचे वाला आप देख रहे हो बेटा, इसको वर्नियर स्केल बोलते हैं, ऊपर वाले को मेन स्केल बोलते हैं। इसके बारे में डिटेल हम स्टडी करेंगे, डोंट वरी। कंपटीशन में तो मैं बहुत डिटेल्स में ये पढ़ाता हूँ, बट अभी के लिए हम थोड़ा बहुत ही पढ़ेंगे बेटा। तो कहने वाली बात सिर्फ ये है कि ऊपर वाला जो ये देख रहे हो इसको हम मेन स्केल कहते हैं बेटा, दिस इज मेन स्केल, और नीचे वाला जो होता है बेटा इसको वर्नियर स्केल कहते हैं, ठीक है। मैं सिर्फ इतना बोलना चाहता हूँ बेटा कि जब ये दो जोज आपस में मिलते हैं तो zero of the main scale zero of the vernier scale के साथ कोइंसाइड होना चाहिए, और अगर ऐसा नहीं होगा तो इसका मतलब उसमें एरर होता है। इसलिए बेटा इसमें दो तरह के एरर भी होते हैं, पॉजिटिव एरर और नेगेटिव एरर। अब अगर आप ध्यान से देखो बेटा, यहाँ पे जीरो इस ऊपर वाले जीरो के राइट में है और यहाँ पे जीरो इस ऊपर वाले जीरो के लेफ्ट में है, तो इसका मतलब कैलिब्रेशन की प्रॉब्लम है। तो मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर आपके इंस्ट्रूमेंट में ही प्रॉब्लम है बेटा, तो हमें क्या होगा, एक सिस्टमेटिक एरर मिलता ही जाएगा। दूसरा बेटा होता है पर्सनल एरर। कभी कभार क्या होता है कि हमें इनएक्सपीरियंस होने की वजह से कभी कभार हम ऑब्जर्वेशन जो है वो सही तरीके से हम देखते भी नहीं है। जैसे कि एक सिंपल सा एग्जांपल आपके सामने है बेटा, कहा जाता है कि जब कभी भी आपने रीडिंग लेनी हो ना, तो हमेशा जो आप जब किसी रीडिंग को लेते हो आपकी आँख उस रीडिंग के एग्जैक्टली मतलब इस इस पोजीशन पे होना चाहिए। अगर आप ऊपर वाले एंगल से देखोगे तो आपको कोई और रीडिंग दिखेगी, नीचे वाले एंगल से देखोगे तो आपको कोई और रीडिंग मिलेगी, तो ऑटोमेटिकली बेटा क्या हो रहा है, आपको एरर मिलता जा रहा है। उसी तरह अगर मान लीजिए बेटा हमने कोई एक लिक्विड किसी ब्यूरेट के अंदर डाला हुआ है तो उसमें एक लोअर मेनिस्कस बनता है। कहा जाता है कि हमेशा जब भी रीडिंग लेनी है इस लोअर मेनिस्कस से ही बिल्कुल आंखें उसके सामने रखते हुए उसकी मेजरमेंट लेनी होती है, और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो फिर उसमें क्या आ जाएगा बेटा, आपका एरर आ जाएगा। सो, ये दो तो आपको समझ में आ गए होंगे बेटा। तीसरा होता है एक्सटर्नल कॉज। या देखो सिंपल सी बात है, कभी कभार क्या होता है बेटा कि बाहर का जो क्लाइमेट है अगर उसमें ही चेंज आ जाए, जैसे कि टेम्परेचर में चेंज आ जाए, प्रेशर में चेंज आ जाए, ह्यूमिडिटी, वेलोसिटी, विंड वेलोसिटी, तो बेटा इससे क्या होता है कि आपके मेजरमेंट में इफेक्ट पड़ता ही पड़ता होता है। क्लियर हो गया बेटा? वेरी गुड। और लास्ट बेटा जो सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा आपका, वो है आपका least count error. Least count error में लीस्ट काउंट का मतलब क्या है बेटा, ये मैं आपको पहले अच्छे से समझा दूं। किसी इंस्ट्रूमेंट की सबसे छोटी वैल्यू जो वो इंस्ट्रूमेंट मेजर कर सकता है उसको लीस्ट काउंट कहा जाता है। जैसे कि अगर मैं एक स्केल की बात करता हूं बेटा, तो आपको पता है कि सबसे स्मॉलेस्ट जो डिवीजन होगा इसका, वही हमें इसकी सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू कैलकुलेट करके दे सकता है। तो इसकी सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू जो ये मुझे कैलकुलेट करके दे सकता है वो है, ये जीरो और वन के बीच में दस डिवीजन है, तो वन डिवाइड बाय टेन करूंगा और मेरा आंसर 0.1 सेंटीमीटर आ जाएगा। So this 0.1 is the least count. अगर मैं वर्नियर कैलिपर का इस्तेमाल करता हूं बेटा, तो इसका इस्तेमाल होता है to calculate the second digit या फिर कहूँगा second decimal place of a length. तो मतलब ये कि इसमें ये आप एक सेंटीमीटर को 100 हिस्सों में तोड़ सकते हो, तो एक हिस्सा जो है वो हो जाएगा 0.01 सेंटीमीटर। तो मैं सिर्फ आपको इतना ही कहना चाहता हूँ कि इसका जो ERROR है वो 0.1 सेंटीमीटर का होता है। अगर मैं स्क्रू गेज की बात करूँ तो ये तीसरे डेसिमल प्लेस तक आपको कैलकुलेट कर देता है। आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया हुआ बेटा इसके बारे में कि एक्यूरेट वैल्यू क्या होती है आपकी, है ना। और जितने ज्यादा डेसिमल प्लेसेस होते हैं बेटा, जितने ज्यादा SIGNIFICANT FIGURE होते हैं, उतना प्रिसाइज बेटा आपकी क्या होती है, वो वैल्यू होती है। तो इसमें क्या होता है बेटा, वन डिवाइड बाय बेटा आपका थाउजेंड होता है। मैं सिर्फ यही कहूँगा कि 0.001 सेंटीमीटर बेटा इसका लीस्ट काउंट होता है। तो मैं लीस्ट काउंट का बेसिकली समझ गए ना मतलब बेटा, लीस्ट काउंट का मतलब है कि वो मिनिमम वैल्यू जो एक इंस्ट्रूमेंट आपको कैलकुलेट करके दे सकता है बेटा, वही होता है लीस्ट काउंट, और वही आपका ERROR भी होता है। मतलब किसी की रीडिंग अगर सपोज कर लो, अगर किसी की रीडिंग आ गई 2.393, तो इसमें ERROR पता क्या है, क्योंकि तीन डेसिमल प्लेस है तो plus minus zero point zero zero one centimetre आप लिख सकते हो, क्योंकि आपका मैक्सिमम मैक्सिमम और मिनिमम टू मिनिमम जो ERROR है वो 0.01 सेंटीमीटर का ही होगा। ठीक है, तो हमेशा बेटा याद रखें कि कभी कंफ्यूज नहीं होना ये कैसे आपने इसको करना था। सो, एक बात याद रखें बेटा कि आपके जो इंस्ट्रूमेंट है ना उसकी रेजोल्यूशन और जो लीस्ट काउंट ERROR है वो एक दूसरे से बेटा आपस में रिलेट होते हैं। कहा यह जाता है कि अगर आपने लीस्ट काउंट को रिड्यूस करना है तो क्या करें, एक तो हाई रेजोल्यूशन वाला आप अपना इंस्ट्रूमेंट ले लो। हाई रेजोल्यूशन का बेटा बेसिकली मतलब होता है जैसे कि स्क्रू गेज जो कि तीसरे डेसिमल प्लेस तक बेटा आपको कैलकुलेट करके अगर दे सकता है, तो अगर वैसा आपके पास इंस्ट्रूमेंट होगा तो ऑब्वियस आपकी जो रीडिंग आएगी वो गलत क्यों आएगी। और दूसरा अपने एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स को थोड़ा ठीक कर लीजिए। ये एक तो आप हाई रेजोल्यूशन वाला इंस्ट्रूमेंट ले लीजिए, दूसरा आप अपने एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स को ठीक कर लें। इससे बेटा आप अपने लीस्ट काउंट के ERROR को जितना चाहें बेटा उतना नो जितना चाहें मतलब काफी हद तक आप उसको कम कर सकते हो। एंड फिर बेटा एक बात हमेशा याद रखना बेटा, जितना छोटा बेटा आपका लीस्ट काउंट होता है, smaller the value of least count, जितना जैसे कि स्क्रू गेज का क्या था 0.001 सेंटीमीटर और एक स्केल का था 0.1 सेंटीमीटर। अब इन दोनों में से छोटा कौन सा बेटा, ये वाला है बेटा। जितना छोटा लीस्ट काउंट होता है किसी डिवाइस का उतना ज्यादा उस मेजरमेंट की एक्यूरेसी होती है। और ये बात तो बेटा I think मैं आपको ऑलरेडी डिटेल में समझा चुका हूँ। एंड लास्ट बेटा याद रखें कि कभी भी कोई कहता है ना कि सिस्टमेटिक ERROR को कैसे कम किया जा सकता है, तो कहते हैं कि अगर आपने उसको कम करना है तो पहली बात तो अपने एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स जो है ना बेटा उसको पहले तो इंप्रूव करो।
फिर सिलेक्ट करो बेटर इंस्ट्रूमेंट। बेटर इंस्ट्रूमेंट का मतलब है हाई रेजोल्यूशन वाला इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करो, और प्लीज जितना हो सके पर्सनल एरर को रिमूव करो, तो इससे आपका जो सिस्टमेटिक एरर है जितना मिनिमाइज करना चाहो उतना मिनिमाइज आप कर सकते हो। I hope आपको बेटा सिस्टमेटिक एरर अच्छे से समझ में आ गया होगा। वेरी गुड। अब हम बात करेंगे बेटा रैंडम एरर के बारे में। नाम ही बोल रहा है बेटा रैंडम। रैंडम मतलब एक ऐसा एरर जिसके बारे में पता ही नहीं कि वो एरर हमें आया कहाँ से। अच्छा, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। सपोज कर लो बेटा, अगर आपको मान लीजिए मैं एक पेंसिल दूँ और मैं बोलूं बेटा एक काम करो, इसकी लेंथ ना मुझे मेजर करके दीजिए, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ बेटा कि जब आप एक बार उसको मेजर करेंगे ना बेटा तो आपकी एक रीडिंग आएगी, दूसरी बार मेजरमेंट करेंगे तो अलग एक रीडिंग आएगी, तीसरी बार मेजर करेंगे अलग एक रीडिंग आएगी। इंस्ट्रूमेंट है आपके पास वही है, जिसको मेजर करना वो भी आपके पास है, उसके बावजूद भी अगर एरर लगातार आता जा रहा है बेटा, वो भी डिफरेंट डिफरेंट एरर, तो इसका मतलब क्या है बेटा, there is a random error. आपको पता ही नहीं है कि किस वजह से वो रीडिंग जो है वो आपकी बार बार अलग आ रही है। ठीक है, दूसरी सबसे बड़ी बात, अच्छा एक बात और बताता हूँ आपको, एक, एक बात और बताओ। मान लो कि आपके पास ये एक स्केल है, ठीक है, इसमें रीडिंग बनी हुई है, ये, ये देखिए, ये आपकी एक रीडिंग बनी है। अब आपने जिसको मेजर करना था आपने स्केल की हेल्प से बेटा उसको रखा और आपने ये देखा बेटा कि अब ये जो स्केल की लेंथ है ये दो डिवीजन के बीच में लाई कर रहा है, तो हो गया ना रैंडम एरर ऑटोमेटिकली। सो एक कहने का मतलब बेटा क्या है, एक बात समझने की कोशिश करना प्लीज इस बात को कि बेटा देखिए जो, अ, they are random with respect to size and sign. इसका मतलब क्या है, मतलब ये बेटा कि रैंडम एरर आपका पॉजिटिव भी हो सकता है और अगले, जैसे मान लो आपने एक रीडिंग ली तो आपका पॉजिटिव एरर आ गया, अगली बार नेक्स्ट रीडिंग ली तो आपका नेगेटिव एरर आ गया, क्योंकि आपको पता ही नहीं कि किस वजह से वहाँ पे हो रहा है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट क्या है, रैंडम एरर कभी में कभी कभी ये भी होता है बेटा कि बहुत छोटा सा एरर आ रहा है और नेक्स्ट रीडिंग लेंगे तो बहुत बड़ा एरर भी आ सकता है बेटा। तो ये सब क्या है बेटा, आपके रैंडम एरर्स होते हैं। अब हम बात करेंगे बेटा इसके बारे में कि किस वजह से, कैसे, क्यों अराइज होता है बेटा। पहली बात तो ऑब्वियस है, जैसे नाम ही बोल रहा है बेटा, it is due to random and unpredictable variation in experimental conditions. कभी-कभी क्या होता है, जैसे मैं अभी एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं बेटा, ठीक है, मान लो बारिश वाला मौसम होने वाला है, तो क्या होगा कि पहले आपका टेम्परेचर ठीक था, फिर एकदम से टेम्परेचर चेंज आ गया, उसकी वजह से आप इस एक्सपेरिमेंटल कंडीशन के अंदर जो आपकी रीडिंग है उसमें चेंज आ जाएगा। उस तरह आपका प्रेशर हो गया, वोल्टेज सप्लाई होगी, ठीक है, मैकेनिकल वाइब्रेशंस होगी, तो इन सब की वजह से बेटा आपका जो रैंडम एरर है वो अराइज हो जाता है। और इसी को बेटा ये भी कहा जाता है कि ये एक चांस एरर है। बेटा क्या है, इसको एक अनदर नाम है, क्या है, चांस एरर है आपका। बेटा एक बात याद रखिए कि कभी भी कोई आपसे पूछते जैसे सिस्टमेटिक ERROR को कम करने का तरीका बताया तो रैंडम ERROR को कम करने का क्या तरीका है? कहते ये हैं कि अगर हमने रैंडम ERROR को कम करना ना तो एक काम करो, बहुत सारी ऑब्जर्वेशन ले लीजिए। बहुत सारी ऑब्जर्वेशन लेने के बाद अगर आप उसका मीन निकालते हो, क्या निकालते हो बेटा? अर्थमेटिक मीन अगर निकालते हो तो उससे आपका रैंडम ERROR बेटा मिनिमाइज होता है। याद है एक्सपेरिमेंट करते वक्त आपसे बोला जाता है, एक काम करो, अगर आप मान लीजिए time period of a simple pendulum निकाल रहे हो तो आपको कहा जाता है कि 20 वाइब्रेशन या ऑसिलेशंस के लिए एटलीस्ट आप 10 रीडिंग्स लीजिए और जो भी रिजल्ट आएगा फिर आप उसका मीन निकाल लीजिए। बेटा वो इसलिए होता है क्योंकि जो एवरेज वैल्यू होती है या अर्थमेटिक मीन वैल्यू होती है ना, वो ट्रू वैल्यू के बेटा उतना ही नजदीक होता है। इसी वजह से बेटा कहा जाता है कि mean value would be very close to the true value. और ये सबसे बेस्ट तरीका होता है बेटा रैंडम ERROR को कम करने का, क्योंकि हमें इसके बारे में पता ही नहीं होता भाई किस वजह से सब कुछ हो रहा है। I hope बेटा आपको ये सिस्टमेटिक ERROR और रैंडम ERROR जो है वो अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब बेटा हम फाइंड करेंगे बेटा कि एब्सोल्यूट ERROR क्या होता है, उसको फाइंड कैसे करते हैं, मीन एब्सोल्यूट ERROR क्या होता है उसको फाइंड करना का तरीका, और रिलेटिव ERROR या परसेंटेज ERROR, ये सब फाइंड करना बेटा सीखेंगे। सो देखिए बेटा क्या मतलब है और कैसे हम इसको करते हैं। बेटा देखो सिंपल सी बात है, सपोज कर लेते हैं बेटा कि मेरे पास पाँच रीडिंग है, फाइव रीडिंग्स है, X one, X two, X three, X four and X five. मेरे पास बेटा पाँच रीडिंग्स है, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या होता है बेटा, इसका मीन निकालना, ठीक है। सो एक्स मीन, मुझे क्या निकालना बेटा, मीन वैल्यू निकालना। मीन वैल्यू को निकालने का तरीका क्या है, देख लो ध्यान से, X one plus X two plus X three plus X four plus and X five and बेटा डिवाइड बाय मैं क्या कर दूँगा, फाइव कर दूँगा। इससे बेटा आपको आपकी एक वैल्यू मिल जाती है। तो ये है आपका एक्स मीन, ठीक है। एंड हाँ, आंसर जो आपका आना चाहिए वो significant figure and rounding off को ध्यान में रखते हुए आंसर देना, ये बात याद रखना, ठीक है। अब आता है बेटा एब्सोल्यूट ERROR। एब्सोल्यूट का ERROR का मतलब होता है कि हर एक इंडिविजुअल रीडिंग के अंदर कितना ERROR है वो मुझे कैलकुलेट करके दीजिए। जैसे कि डेल्टा एक्स वन का मतलब होगा वो ERROR जो एक्स वन के अंदर है, तो बस कुछ नहीं करना बेटा, एक्स मीन के अंदर ये जो एक्स वन की वैल्यू है उसको माइनस कर दो। डेल्टा एक्स टू के केस में ये जो आपको मीन वैल्यू मिला है इसमें से एक्स टू को माइनस कर दो एंड सो ऑन बेटा एक्स मीन में से आखिरी वाला जो होगा एक्स फाइव उसको माइनस कर दो। याद रखें कि इनमें से वैल्यू आपकी बेटा पॉजिटिव भी आ सकती है और कुछ आपकी बेटा नेगेटिव भी आ सकती है। क्यों? क्योंकि रैंडम ERROR है, तो रैंडम ERROR में क्या होता है कि एरर्स की रेंज आपको मिलती है, कुछ पॉजिटिव मिलता है बेटा, कुछ नेगेटिव मिलता है, और जो ट्रू वैल्यू है वो उसके बीच में कहीं पे लाई कर रहा होता है। क्लियर? ये बात याद रखना बेटा। तो उसके बाद नेक्स्ट आता है बेटा mean absolute ERROR। Mean absolute ERROR मतलब ये जो मीन वैल्यूज आपको इंडिविजुअली मिली है इनका मैग्नीट्यूड लेकर इनका मीन निकालो। मैं, मैं मतलब समझाता हूँ बेटा, डोंट वरी। जैसे डेल्टा एक्स मीन है, इसका मतलब पता क्या है बेटा, देखो जैसे कि डेल्टा एक्स वन है, ये मैंने मोड ले लिया। मोड का मतलब हुआ कि अगर मान लो इसका आंसर है, मान लो माइनस फाइव आया, तो अब यहाँ पे आप इसको प्लस फाइव डाल देंगे, बस ये मतलब है बेटा। अगर फाइव है तो फाइव ही डाल लेंगे आप, ठीक है। प्लस बेटा डेल्टा एक्स टू का बार आ गया बेटा, प्लस ऐसे ही डेल्टा एक्स थ्री, डेल्टा एक्स का फोर, फिर डेल्टा एक्स का फाइव बेटा, डिवाइड बाय फाइव कर देंगे। जितने भी डिजिट्स हैं या जितने भी डेटाज हैं divide by number of datas कर दे तो आपको मीन मिल जाता है। तो बेटा इससे मिलता है आपको मीन एब्सोल्यूट ERROR. बहुत सिंपल है, पहले मीन निकाला, मीन में से हर एक वैल्यू को सब्ट्रैक्ट किया तो एब्सोल्यूट ERROR आया, वो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है। मीन एब्सोल्यूट ERROR में क्या करना है कि सभी की पॉजिटिव वैल्यूज लेनी है, मतलब अगर नेगेटिव फाइव है तो प्लस फाइव लिख दो, ठीक है, प्लस है तो प्लस ही रहने दीजिए, डिवाइड बाय फाइव करेंगे तो आपको मीन एब्सोल्यूट जो ERROR है वो आपको मिल जाता है। आपको एक बात बताऊँ बेटा, जब कभी भी हम किसी की लेंथ को लिखते हैं ना, वो एक्चुअली में जैसे आपको बोला जाएगा ना आप आगे आने वाले क्वेश्चंस के अंदर कि the length of the rod is two plus minus zero point two centimetre, तो उसका मतलब होगा कि ये जो टू है ना बेटा, ये एक्चुअली में आपकी मीन वैल्यू है, और ये जो बेटा जीरो पॉइंट टू है ये एक्चुअली में बेटा आपकी डेल्टा मीन वैल्यू है, मतलब मीन एब्सोल्यूट ERROR है। तो कहने का मतलब है किसी की भी रीडिंग जब हम लिखते हैं बेटा, जैसे एक्स की रीडिंग लिखनी है ना, तो वो लिखी जाती है एक्स मीन, मतलब उसकी मीन वैल्यू से, प्लस माइनस मतलब प्लस भी हो सकता है नेगेटिव भी हो सकता है, एक रेंज देनी बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इनटू डेल्टा एक्स मीन। तो बस बेटा इस तरीके से हम किसी की भी रीडिंग्स को लिखते हैं। समझ में आया बेटा कितना आसान है। एक्स मीन निकाल लो, डेल्टा एक्स मीन निकाल लो, प्लस माइनस के फॉर्म में लिख दो। प्लस माइनस का मतलब होता है कि एक रेंज दे रहा है बेटा आपको, जैसे मान लो ये वैल्यू है तो अगर प्लस टू सेंटीमीटर इधर है तो माइनस टू सेंटीमीटर। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मेरे पास मान लो कि बेटा एक कन्वेक्स लेंस है, ठीक है। अब क्या है, कन्वेक्स लेंस है। कन्वेक्स लेंस का जो फोकल लेंथ है बेटा मान लेते हैं मेरे पास है ट्वेंटी सेंटीमीटर, जिसका मतलब है plus minus zero point five centimetre बेटा मान लेते हैं कि उसमें plus minus zero point five. इसका मतलब ये है कि जो भी आपकी रीडिंग आएगी वो आपकी बेटा नाइनटीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से लेकर ट्वेंटी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के बीच में होगी। तो ये मतलब होता है बेटा, ये एक तरह से रेंज दे रहा होता है आपकी वैल्यू को। सो बेटा ये तो था अभी जो हमने स्टडी किया, ये तो था बेटा आपका मीन एब्सोल्यूट ERROR. अच्छा अब आ जाता है बेटा कि मेरे पास रिलेटिव ERROR क्या है और फ्रैक्शनल ERROR क्या है, तो चलो वो भी देख लेते हैं। तो बेटा देखो सिंपल सा एग्जांपल दूँगा, किसी की रीडिंग को लिखने का तरीका क्या है बेटा, X mean plus minus delta X का मीन, है ना, यही होता है ना बेटा आपका बस। तो रिलेटिव का मतलब होता है बेटा with respect to one reading उसमें कितना ERROR है बेटा आपका, ठीक है, फ्रैक्शन वाइज कितना ERROR है बेटा उसमें। तो कुछ नहीं करना होता, ये मीन आप देख रहे हो इसको न्यूमरेटर में लिखो और नीचे आपका एक्स मीन जो है उससे डिवाइड कर दो एंड there you go, आपको आपका रिलेटिव ERROR मिल गया। जैसे कि इस केस में कोई मुझे बोलेगा इसका रिलेटिव ERROR निकालो तो I will do just 0.5 divide by 20 and that will be your mean error, that's it. Simple है यार, है ना। तो अगर मैं इसको कैलकुलेट करता भी हूँ तो बेटा ये मेरे पास आ जाएगा that is five by two hundred, two point five divide by hundred, so that will be zero point zero two five, ठीक है। ये मेरे पास बेटा यहाँ पे आ जाएगा। अब, अब that's it. अगर आप देख रहे हो तो वन SIGNIFICANT FIGURE में बेटा आपका होना चाहिए, तो ये फाइव है, फाइव के बाद कोई नहीं है, और ये बेटा इवन है, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। That's it. इस तरीके से बेटा आप इसको करेंगे। It's a very simple concept, बड़े आसानी से बेटा आप ये काम कर सकते हो। This is relative ERROR बेटा आपका। अच्छा, उसके बाद आता है बेटा परसेंटेज ERROR। अब परसेंटेज ERROR का क्या मतलब है? परसेंटेज ERROR का मतलब होता है कि जो रिलेटिव ERROR है ना उसको हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब delta x mean divide by x mean, इसको हंड्रेड कर दो बेटा, तो आपको परसेंटेज में पता लग जाता है बेटा कितनी उसमें ERROR है। जैसे कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू है ना बेटा, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा बेटा आपका टू परसेंट आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि ये zero point zero five percent actually two percent of error है ट्वेंटी सेंटीमीटर का। तो ये होता है बेटा परसेंटेज ERROR। तो बड़े आसानी से बेटा आप ये सब चीजों को फाइंड आउट कर सकते हो। अगर मान लो आपको अभी भी नहीं आया, don't worry, मैं आपके लिए बेटा एक न्यूमेरिकल लेके आया हूँ। अब हम इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं बेटा अपना मीन वैल्यू क्या है, एब्सोल्यूट ERROR क्या है और relative ERROR and percentage ERROR, मतलब सब कुछ हमने इसमें से फाइंड करना है। तो चलिए अब जल्दी से इसको शुरू करते हैं। सो बेटा इस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल में आपको दिया हुआ है, कहते हैं the refractive index of water is found to have the value 1.29, 1.33, 1.34, 1.35, 1.32, मतलब ये सारी वैल्यूज आपको दी है। टोटल कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ आपको दी है। तो कहता है इसके मीन वैल्यू फाइंड करो बेटा, ठीक है। तो एक्स मीन को फाइंड करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है बेटा, सबको ऐड करो और divide by the number of terms, that will be the arithmetic mean. तो 1.29 प्लस बेटा 1.33 प्लस बेटा 1.34 प्लस 1.35 प्लस 1.32 प्लस 1.36 प्लस 1.30 प्लस 1.33 आ गया ना बेटा। इन सबको डिवाइड कर दो एंड डिवाइड बाय बेटा 8 कर दो। तो जैसे बेटा आप इसको सॉल्व करेंगे ना, आपका आंसर जो है वो आता है 1.3275, ये बेटा आपका आंसर यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। अब बात ये है कि अगर आप इसको चेक करोगे तो ये 5 SIGNIFICANT FIGURE के अंदर आपको दिया हुआ है, बट जब हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो इस बात का ध्यान रखते हैं बेटा कि आपका जो लीस्ट डेसिमल प्लेस है बेटा वो कितना है। तो यहाँ पे डेसिमल प्लेस की बात करूँ तो दो डेसिमल प्लेस आपको दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे आपका आंसर भी दो डेसिमल प्लेस में होना चाहिए। तो बस एक दो तीन, उसके बाद वाला ये पाँच से बड़ा है, इसी वजह से बेटा वन पॉइंट थ्री थ्री इसका सही आंसर बेटा आपको मिल जाता है, ठीक है। तो बस आपने इसी तरीके से बेटा इसको करना था। अब मुझे फाइंड करना बेटा इसका मीन एब्सोल्यूट ERROR, मीन नहीं पहले एब्सोल्यूट ERROR पता, पता करेंगे, फिर रिलेटिव ERROR पता करेंगे सीधा। ओके, बट रिलेटिव ERROR बिना मीन एब्सोल्यूट ERROR के तो आएगा नहीं, तो सब फाइंड करना पड़ेगा। तो चलिए पहले हम बात करते हैं बेटा एब्सोल्यूट ERROR की। तो एब्सोल्यूट ERROR को पता करने का तरीका मैंने बता दिया, जैसे डेल्टा एक्स वन है that will be बेटा x mean minus x one, ठीक है। तो बस एक एक करके शुरू करते हैं बेटा, मैं बार बार नहीं लिखूंगा, बस सीधा लिखता हूँ मैं। जैसे वन पॉइंट थ्री थ्री माइनस, पहली रीडिंग है वन पॉइंट टू नाइन बेटा आपकी, ठीक है ना। तो आप इसको सोल्व करते हो तो जीरो पॉइंट जीरो फोर आपके पास आ जाता है। उसी तरह बेटा डेल्टा एक्स टू करेंगे तो आ जाएगा one point three three minus second reading बेटा वन पॉइंट थ्री थ्री का है, तो बस आपका जीरो आ गया। डेल्टा एक्स थ्री की बात करूंगा तो one point three three minus one point three four minus zero point zero one आ जाएगा बेटा आपके पास, ठीक है। बाकी भी निकाल देता हूँ फटाफट, don't worry, ठीक है। एक सेकंड दीजिए मेरे को, क्योंकि एक सेकंड, हाँ। उसी तरह बेटा नेक्स्ट मेरे पास आ जाता है that is delta x that is four, है ना, that will be one point three three minus fourth है बेटा वही ये वाला, that is one point three five, तो ये आ जाएगा बेटा माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू, ये आपके पास यहाँ पे आ गया। अगला मैं बात करूंगा डेल्टा एक्स फाइव की, तो one point three three minus one point three two, answer बेटा जीरो पॉइंट जीरो वन ये आ जाएगा। डेल्टा एक्स सिक्स की बात करता हूँ बेटा अगर मैं अपनी, है ना, I hope बेटा समझ तो आ ही रहा होगा बेटा मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, है ना। ओके, सो, सो सिक्स्थ है बेटा रीडिंग ये वाली है, so that will be one point three three minus one point three six, तो ऑटोमेटिकली बेटा minus zero point zero three, minus zero point zero three, right, ये बेटा आपके पास आ जाएगा। एंड, uh, थोड़ा सा बेटा मैं यहाँ करना पड़ेगा मुझे क्योंकि आ जाएगा ना। डेल्टा एक्स सेवन करूंगा बेटा अगर मैं, तो one point three three minus one point three zero करूंगा तो आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा। एंड डेल्टा एक्स सेवन अगर मैं, uh, एट करता हूँ, लास्ट वाला करता हूँ बेटा, तो one point three three minus one point three three, तो आपका आंसर जीरो पॉइंट जीरो जीरो आपके पास आ जाता है। तो मतलब ये आसान है बेटा आपका, है ना, आसानी से आप ये कर सकते हो इंडिविजुअली। कोई डाउट है तो आप मुझे चाहें तो पूछ सकते हैं बेटा, आप कमेंट बॉक्स में जरूर डाल देना, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मैं आपको जरूर उसका आंसर बताऊंगा कि कैसे आप इसको कर सकते हो, ठीक है जी, वेरी गुड।
तो बेटा अब मुझे क्या निकालना था, अब मुझे निकालना था इसका that is the mean absolute error. क्यों? क्योंकि मीन एब्सोल्यूट ERROR निकालूंगा तभी तो मैं रिलेटिव ERROR फाइंड कर सकता हूँ। देखिए उसके लिए मैं सबसे पहले आपका ये जो है बेटा इसको इरेज करता हूँ और उसके बाद आपको ये करके दिखाता हूँ। तो अब हमने निकालना था बेटा कि मीन एब्सोल्यूट ERROR, तो डेल्टा एक्स मीन ये रिप्रेजेंट कर दिया। बस इन सभी वैल्यूज की पॉजिटिव वैल्यूज लेकर बेटा आपने इनको डिवाइड बाय एट करना, मतलब ये बताता हूँ, जैसे कि डेल्टा एक्स वन है बेटा आपका, तो डेल्टा एक्स वन आपका जीरो पॉइंट जीरो फोर है, तो जीरो पॉइंट जीरो फोर लिख दो, प्लस ये है जीरो पॉइंट जीरो जीरो तो जीरो आ जाएगा बेटा, प्लस नेक्स्ट है माइनस, माइनस लिखना प्लस से लिखना है zero point zero one plus zero point zero two plus ये है zero point zero one plus zero point zero three plus zero point zero three plus zero, और डिवाइड बाय कर देना बेटा आपने नंबर ऑफ टर्म्स कितने थे बेटा इसके एट, बस इससे बेटा आपका मीन एब्सोल्यूट जो ERROR है वो आसानी से आपको मिल जाता है, ठीक है। तो बस जब आप इसको सॉल्व करते हो बेटा तो आपका आंसर आता है zero point zero one seven five, ये बेटा आपको मिल जाता है। और मैंने क्या कहा था बेटा आपको, मैंने आपको साफ-साफ कहा था कि जब आप ऐड करते हो तो उस टाइम ये देखो कि लीस्ट डेसिमल प्लेस क्या है बेटा, तो दो डेसिमल प्लेसेस हैं तो आंसर भी आपके दो डेसिमल प्लेस में होगा। तो जैसे आप वन टू करते हो तो इसको हटाते हो तो सात जो है पाँच से बड़ा है, तो इसलिए आपका आंसर बेटा जीरो पॉइंट जीरो टू जो है वो आपका यहाँ पे आंसर बन जाता है। I hope बेटा अच्छे से क्लियर हो गया बेटा ये क्या चीज़ है, वेरी गुड। अब मेरी बात आप समझने की कोशिश करो बेटा यहाँ पर। तो अब बात रह जाती है बेटा सिर्फ और सिर्फ मुझे फाइंड करना है एक तो रिलेटिव ERROR और एक परसेंटेज ERROR, जो कि बहुत ही आसान है। अब मीन वैल्यू मुझे मिल चुकी है, मीन वैल्यू सॉरी ये थी आपकी, this is your mean value जो मैंने फाइंड कर लिया था। एंड मीन एब्सोल्यूट ERROR बेटा मैं ऑलरेडी फाइंड कर चुका हूँ। तो मतलब ये है कि जो आपकी रीडिंग है ना, रीडिंग को पता कैसे लिख सकते हो आप, लिख सकते हो one point three three plus minus zero point zero two, तो इस तरह से रीडिंग लिख सकते हो, ठीक है। बाकी ये दोनों मुझे फाइंड करने हैं तो मैं एक बार इनको रेज कर देता हूँ बेटा, उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट पार्ट भी करवाता हूँ। सो अब मुझे निकालना था बेटा relative ERROR, relative ERROR, relative ERROR का तरीका मैंने बताया था, वैसे तो फॉर्मूला है delta x mean divide by x mean, यही है। बाकी बेटा अगर आपको रीडिंग ऐसे दे दी है, मैंने ऑलरेडी लिख दिया है यहाँ पे, तो बस zero point zero two divide by one point three three आप कर दीजिए और आपको बेटा उसके हिसाब से, अ, जो आपका आंसर है वो आपको आसानी से मिल जाएगा। तो जब आप और, और हाँ ये किस फॉर्म में होता है बेटा, प्लस माइनस के फॉर्म में होता है, राइट, ये प्लस माइनस है ना बेटा आपका, तो आपका रिलेटिव ERROR बेटा प्लस माइनस की फॉर्म में ही हमेशा होता है आपका, ठीक है। तो बस आप जब इसको सोल्व करते हो बेटा आपका answer plus minus zero point zero one five बेटा ये आपका बेसिकली आंसर आता है। लेकिन हमने क्या पढ़ा था बेटा कि लीस्ट SIGNIFICANT FIGURE होता है जब हम आपस में डिवाइड करते हैं। इस केस में जो ऊपर वाला है वो वन SIGNIFICANT FIGURE है बेटा, नीचे वाला थ्री SIGNIFICANT FIGURE है, तो आपका आंसर वन SIGNIFICANT FIGURE आना चाहिए। तो मतलब वन सिग्निफिकेंट तो वन पे ही खत्म हो गया, बट उसके बाद क्या है बेटा फाइव है, फाइव के बाद कोई भी नंबर नहीं है। तो बस सिंपल सी बात मैं यही कहूंगा बेटा आपको कि जब आप इसको रिमूव करेंगे, ऊपर अगले वाला ओड है तो बस प्लस वन कर दीजिए इसको, तो आपका आंसर आ जाएगा बेटा plus minus zero point zero two. तो ये बेटा आपका आंसर आ गया रिलेटिव ERROR का। क्लियर, वेरी गुड।
जब हम बात करते हैं बेटा परसेंटेज ERROR की ना, बस परसेंटेज ERROR पे बस एक बात ध्यान रखना बेटा, परसेंटेज ERROR के अंदर मैंने आपको याद है मैंने क्या कहा था बेटा कि जब आप किसी की प्रीवियस की वैल्यू उठाकर अगले के अंदर पुट करते हो तो आपको जो रियल वैल्यू आती है उसी का इस्तेमाल करना होता है। ये लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने बताया हुआ, ध्यान से पढ़ना बेटा उसको। तो परसेंटेज ERROR का मतलब क्या होता है, delta X mean divided by X mean into hundred बेटा, यही होता है। तो बस इसका मतलब हुआ कि ये तो बेटा आपका जो आंसर आया था वो आया था zero point zero one five और इसको बेटा मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है ना। जैसे मल्टीप्लाई किया तो आपका answer plus minus that is zero not zero plus minus one point five percent आपका आंसर आ जाता है बेटा, plus minus one point five percent ये बेटा आपका आंसर आया था। तो याद रखें जब परसेंटेज ERROR निकालना है तो जो वैल्यू आपकी आई है ना बेटा उसी का इस्तेमाल करके इंटू हंड्रेड करके आपने अपना आंसर निकालना होता है। I hope आपको अच्छे से अब ये समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली में ये सब मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर बेटा हमने स्टडी किया एरर्स के बारे में, एंड I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि डिफरेंट टाइप ऑफ एरर्स आपके क्या होते हैं और साथ में absolute error, mean absolute error, relative error, ये सब आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।